नमस्कार दोस्तों। दोस्तों पॉलिटी का लेक्चर सीरीज़ चल रहा है। इसके पहले काफ़ी वीडियोस आ चुके हैं। Fundamental Rights भी ख़त्म ही हो चुका है। ठीक है दोस्तों, आज हम शुरू करेंगे राज्य के नीति निर्देशक तत्व, directive principle of state policies. दोस्तों, अगर इसके पिछली वीडियोस आप लोग नहीं देखे हैं तो ऊपर जो है आई बटन पर क्लिक करके जाके आप सभी वीडियोस को देख सकते हैं। ठीक है, बाकी डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। दोस्तों, इसके पहले preamble, fundamental rights, fundamental rights को हमने बहुत डिटेल में पढ़ाया है। काफ़ी जो है हर एक आर्टिकल को दो दो तीन तीन आर्टिकल को हम लेकर चले हैं, इसलिए पार्ट सात सात या आठ पार्ट में उसको हमने बनाया है, तो आप जाकर उसको देख सकते हैं। आज हम शुरू करते हैं दोस्तों राज्य के नीति निर्देशक तत्व। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि अक्सर क्वेश्चन जो है डायरेक्टली पूछा जाता है एग्ज़ाम में, Fundamental Rights और DPSP, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, ये दोनों समझ लीजिए कि कहीं ना कहीं यहाँ से बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। खासकर यहाँ से कंसेप्चुअल क्वेश्चंस बहुत बनते हैं और इसके साथ साथ फैक्चुअल क्वेश्चंस भी बनते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं राज्य के नीति निर्देशक तत्व। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, हम रोज़ डेली बेसिस पे हम अप, वीडियोस अपलोड कर रहे हैं। जिस तरीके से वीडियो अपलोड कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, एडिट कर रहे हैं, उसको अपडेट करके फिर लेक्चर बना रहे हैं दोस्तों, फिर अपलोड करके, उस तरीके से दोस्तों हमको भी उस लेवल का जो है मतलब समझ लीजिए कि मेहनत का फल मिलना चाहिए। तो आप प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा इसको सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। आप, मैं चाहता हूँ कि इस वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुँचे, ठीक है, और वो देखे इसको, ठीक है। ख़ासकर वो जो सिविल एस्पायरेंट है, जो कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, मतलब मैं सोच रहा हूँ कि कोई भी कहीं भी कोई भी क्वेश्चन छूटे ना, आपका कहीं से भी क्वेश्चन है वो बन जाए। तो दोस्तों अगर हम मेहनत कर रहे हैं तो आपका ये फ़र्ज़ बनता है कि इस वीडियोज़ को ज़्यादा शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं राज्य के नीति निर्देशक तत्व। तो राज्य नीति के निर्देशक तत्वों का उल्लेख संविधान के भाग चार के अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक में किया गया है। मतलब दोस्तों पार्ट फोर में, कॉन्स्टिट्यूशन संविधान के पार्ट फोर में इसको मेंशन किया गया है। थर्टी सिक्स से इक्यावन आर्टिकल अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक में इसको जो है मेंशन किया गया है, इसके अंतर्गत आते हैं। क्वेश्चन पूछ लेगा आपसे DPSP किस पार्ट में है, तो पार्ट फाइव, पार्ट फोर भाग चार में है। कितने से कितने आर्टिकल के बीच में आता है, तो छत्तीस से इक्यावन के बीच में आता है। बारह से पैंतीस तक आपका Fundamental Rights मौलिक अधिकार, फिर छत्तीस से इक्यावन तक आपका DPSP राज्य के नीति निर्देशक तत्व है। दोस्तों संविधान निर्माताओं ने यह विचार उन्नीस सौ सैंतीस में निर्मित आयरलैंड के संविधान से लिया था। मतलब पूछ लेगा दोस्तों DPSP का कंसेप्ट कहाँ से लिया गया है, तो आयरलैंड से लिया गया है।
डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इसको जो है तत्व की विशेषता बताया, ठीक है। आइए देखते हैं इसकी क्या विशेषताएं हैं। अनुच्छेद 36 के अनुसार भाग 4 में राज्य शब्द का वही अर्थ है जो मौलिक अधिकारों से संबंधित भाग 3 में है। दोस्तों जो भाग 3 में मौलिक अधिकार में जो राज्य का अर्थ होता है, जैसे राज्य मतलब क्या, सरकार, प्राधिकरण, ठीक है, व्यक्ति, मतलब जो भी है आपका उसमें राज्य का मतलब ये नहीं सिर्फ केंद्र सरकार हो गया, राज्य का मतलब कंसर्न जो भी है, मतलब जो संबंधित, जैसे राज्य, राज्य प्राधिकरण हो गया, कोई इंस्टीट्यूशंस हो गया, संस्था हो गई, ठीक है। राज्य का मतलब वही है जो मौलिक अधिकार में जो इसकी परिभाषा दी गई थी, अब जाके उसको आप देख सकते हैं। तो अनुच्छेद 36 जो है इसी के बारे में पहले बताया है कि अनुच्छेद 36 जो है भाग 4 में राज्य शब्द का जो परिभाषा दिया गया है वही भाग 3 में भी है। इनका उद्देश्य न्याय में उच्च आदर्श, स्वतंत्रता, समानता बनाए रखना है, जैसे कि संविधान के प्रस्तावना में परिकल्पित है, ठीक है। मतलब वही प्रियम्बल में जो हमारी परिकल्पना की गई थी उसी के आधार पर बनाया गया है। इनका उद्देश्य लोक कल्याणकारी राज्य का निर्माण, न कि पुलिस राज्य को उपनिवेश काल में था। मतलब अंग्रेज़ों के ज़माने में पुलिसिया पुलिसिंग जो सिस्टम था वो इसका उद्देश्य नहीं है, ठीक है। आज DPSP का उद्देश्य जो है दोस्तों लोक कल्याणकारी राज्य का निर्माण है। अगर इसको समराइज़ करें, संक्षेप में बोला जाए तो आर्थिक और सामाजिक लो-, लोकतंत्र की स्थापना करना ही इन निर्देशक तत्वों का मूल उद्देश्य है। इसका मूल उद्देश्य दोस्तों, इसका जो ऑब्जेक्टिव है वो इकोनॉमिकल के साथ साथ सोशल डेमोक्रेसी की बात करता है, ठीक है। निर्देशक तत्व की प्रकृति गैर न्यायोचित, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछ लेता है दोस्तों। जैसे Fundamental Rights मौलिक अधिकार में क्या है, अगर उसका वायलेशन होता है, उसका हनन होता है तो आप डायरेक्टली कोर्ट में जा सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 32 के तहत जा सकते हैं, आर्टिकल 226 के तहत हाई कोर्ट में जा सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पे ये नहीं है ऐसा, यहाँ पे ये गैर न्यायोचित नॉन जस्टिसेबल है इन नेचर में, ठीक है। मतलब आप कोर्ट नहीं जा सकते हैं, मतलब ये कि इसके हनन होने पर न्यायालय द्वारा लागू नहीं किया कराया जा सकता है, ठीक है। और सरकार जैसे केंद्र हो गया, राज्य हो गया, स्थानीय जो भी है, इन्हें लागू करने के लिए बाध्य नहीं है, मतलब बाउंडेड नहीं है दोस्तों, ठीक है। इसके अपोजिट Fundamental Rights में बाउंडेड थे। अनुच्छेद 37 निर्देशक तत्व देश के शासन में मूलभूत और विधि बनाने में इन तत्वों को लागू करना राज्य का कर्तव्य होगा, ठीक है। अब आइए दोस्तों देख लें क्लासिफिकेशन के क्या वर्गीकरण दिया गया है, DPSP को किन वर्गों में वर्गीकृत किया गया है। संविधान में इनका कोई वर्गीकरण नहीं किया गया दोस्तों, ठीक है। अगर कोई पूछ ले कि भाई जैसे ये जो वर्गीकृत किया गया है मतलब गांधीयन, सोशलिस्ट, ठीक है, उदारवाद, तो ऐसा नहीं है, मतलब ये जो है मेंशन कहीं नहीं है। ये जो है समझ लीजिए इनकी दिशा और दिशा के आधार पर इनको विभाजित किया गया, विभक्त किया गया है। तो संविधान में इनका वर्गीकरण नहीं किया गया है, इनको तीन श्रेणी में विभक्त किया गया। पहला क्या है? समाजवादी सिद्धांत, सोशलिस्टिक प्रिंसिपल, गांधीवादी सिद्धांत, गांधीयन प्रिंसिपल, उदार बौद्धिक सिद्धांत, लिबरल इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल। ठीक है, तो पहला देखते हैं दोस्तों क्या है, समाजवादी सिद्धांत, सोशलिस्टिक प्रिंसिपल। अनुच्छेद अड़तीस के तहत कल्याण की अभिवृद्धि के लिए सामाजिक व्यवस्था बनाएगा जिसके नागरिक सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक, मतलब वही है अनुच्छेद अड़तीस के तहत कल्याणकारी की बात करते हैं कि सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय मिलेगा। ठीक है, उनतालीस में ये बताइए कि सुरक्षित करना, राज्य का उद्देश्य कि मतलब जो है नागरिक को उसको सुरक्षा प्रोवाइड प्रदान करना, ठीक है, सुरक्षित करना। और अनुच्छेद उनतीस, अनुच्छेद उनतालीस ए, अनुच्छेद उनतालीस का आर्टिकल थर्टी नाइन ए के तहत समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता प्रोवाइड कराना। मतलब दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ लेता है क्योंकि अमेंडमेंट हुआ है ये। तो अनुच्छेद उनतालीस ए के तहत क्या होता है, मतलब इसमें जो दोस्तों लीगल जो है फ्री एड, ठीक है, मतलब फ्री लीगल एड आपको प्रोवाइड करेगा सब गरीबों के लिए, मतलब समान न्याय और निःशुल्क विविध विधिक सहायता, लीगल फ्री एडवाइस जो है, लीगल जो भी उसको सहायता प्राप्त होनी चाहिए वो निःशुल्क आपको प्रोवाइड करेगा। समान कार्य के लिए वेतन की व्यवस्था भी इसी में है। अनुच्छेद इकतालीस के तहत कुछ दशाओं में काम, शिक्षा और लोक सहायता पाने का अधिकार की बात की गई है। अनुच्छेद बयालीस में काम की न्याय संगत और मनो मानवोचित दशाओं का तथा प्रसूति सहायता का उपबंध किया गया है। तिरालीस में सभी कर्मचारियों के लिए निर्वाह मजदूरी, शिष्ट जीवन स्तर तथा सामाजिक और सांस्कृतिक अवसर की बात की गई है। ठीक है दोस्तों, फोर्टी थ्री ए अमेंडमेंट, जहाँ भी का और ए लिख के आ रहा है दोस्तों अमेंडमेंट, समझ लीजिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अक्सर ये पूछ लेता है क्वेश्चन कि फोर्टी थ्री ए में क्या है, आता भी है। इसमें दोस्तों ये दिया गया है उद्योगों, मतलब इसमें participation, participation of worker in management, मतलब उद्योगों का प्रबंध में कर्मकारों के भाग लेने के लिए कदम उठाना। ठीक है, इसमें कर्मकारों के भाग लेने की बात करता है, ठीक है, प्रबंध में। अनुच्छेद सैंतालीस के तहत पोषाहार स्तर, जीवन स्तर को ऊंचा करने तथा लोक स्वास्थ्य, हेल्थ की बात करता है दोस्तों। ठीक है, राज्य कर्तव्य है कि वो देखे कि मतलब इनका स्वास्थ्य स्वास्थ्य के लिए जिम्मेदारी बनती है कि इस जीवन का स्तर हो ऊंचा हो और लोक स्वास्थ्य की सुधार करने के लिए वो जो है अब उनका जो है कर्तव्य बनता है। अब देखते हैं दोस्तों गांधीवादी सिद्धांत क्या है, गांधीयन प्रिंसिपल। यह सिद्धांत गांधीवादी विचारधारा पर आधारित है। राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान गांधी द्वारा पुनर्स्थापित योजनाओं का प्रतिनिधित्व करते हैं। गांधी जी के सपनों को साकार करने के लिए उनके कुछ विचारों को निर्देशक तत्वों में शामिल किया गया है। यह राज्य से अपेक्षा करते हैं, क्या अपेक्षा करते हैं दोस्तों? अनुच्छेद चालीस, ग्राम पंचायतों का संगठन। मतलब दोस्तों ग्राम पंचायती राज जो बात करता है आपके मतलब उस शेड्यूल ग्यारह बारह में उसी की बात कर रहा है दोस्तों कि मतलब ग्राम पंचायतों का संगठन गांधी गांधीयन फिलोसफी थी, ठीक है। आर्टिकल 40, अनुच्छेद 40। अनुच्छेद 43 के अंतर्गत ग्राम, ग्रामीण क्षेत्रों में कुटीर उद्योगों, व्यक्तिगत या सहकारी के आधार पर कुटीर उद्योगों का प्रोत्साहन, मतलब दोस्तों इसमें कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ की बात कर रहा है। ग्रामीण क्षेत्रों में कुटीर उद्योगों, व्यक्तिगत तथा सहकारी के आधार पर कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहन देने की बात करता है, ठीक है। अनुच्छेद तिरालीस बी, फोर्टी थ्री बी सहकारी समितियों, कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ की बात करता है कि स्वैच्छिक गठन, मतलब उसको गठन करने की, मतलब वो फाउंड कर सकते हैं, संयुक्त संचालन, लोकतांत्रिक लोकतांत्रिक निमंत्रण तथा व्यावसायिक प्रबंधन को बढ़ावा देने की बात करता है, ठीक है। अनुच्छेद छियालीस के अंतर्गत अनुसूचित जातीय, अनुसूचित जनजातियों और अन्य दुर्बल वर्गों की शिक्षा और अर्थ संबंधी हितों की सुरक्षा की बात करता है अनुच्छेद छियालीस। अनुच्छेद सैंतालीस स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक नशीली दवाओं, मदिरा, ड्रग के औषधीय प्रयोजनों से भिन्न उपयोग पर प्रतिबंध करता है दोस्तों, ठीक है। मतलब आप समझ रहे होंगे, बहुत सिंपल वर्ड में मैंने लिखा हुआ है। अनुच्छेद अड़तालीस गाय, बछड़ा व अन्य दुधारू दुधारू पशुओं की बलि पर रोक और उनकी नस्लों में सुधार को प्रोत्साहन, ठीक है। अनुच्छेद अड़तालीस के तहत बैन किया गया है गाय, बछड़ा और अन्य दुधारू पशुओं की बलि पर और उनकी नस्लों में सुधार को प्रोत्साहन देने की बात करते हैं ये अनुच्छेद अड़तालीस। अब देखते हैं दोस्तों लिबरल इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल, जो तीसरा कंसेप्ट है DPSP का हमारे उदार बौद्धिक सिद्धांत। इस, इसमें उदारवादिता के सिद्धांत को शामिल किया गया है। अनुच्छेद चौवालीस क्या कहता है, नागरिकों के लिए एक समान सिविल, मतलब दोस्तों इसमें आ, सिविल कोड की बात करता है दोस्तों, नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता की बात करता है, ठीक है। अनुच्छेद 45 में सभी बालकों को 14 वर्ष की आयु पूरी करने तक निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा देना है, इसकी बात करता है। अनुच्छेद 48 कृषि और पशुपालन को आधुनिक और वैज्ञानिक प्रणालियों से करना। अनुच्छेद 48 से ही फिर इम्पोर्टेंट दोस्तों अमेंडमेंट आ गया। इसमें किसकी बात करता है, जो हमारा एनवायरनमेंट है उसकी प्रोटेक्शन की बात करता है, उसकी कंजर्वेशन की बात करता है, पर्यावरण का संरक्षण तथा संवर्धन और वन एवं वन्य जीवों की रक्षा, वाइल्ड हमारे एनिमल्स हैं दोस्तों उसकी प्रोटेक्शन की बात करता है, पर्यावरण एनवायरनमेंट की प्रोटेक्शन की बात करता है। क्वेश्चन पूछ लेता है कि एनवायरनमेंट की प्रोटेक्शन के बाद हमारे पर्यावरण की संरक्षण की किसमें बात करता है, कौन सा अनुच्छेद है DPSP का, या अनुच्छेद 48 के तहत इनमें से जो है ऑप्शन दे देगा चार कि क्या आता है अनुच्छेद 48 के अंदर अ, अ, क्या है, मतलब इसमें से कौन कौन सा जो है मतलब गलत है या कौन कौन सा सही है, या इसमें क्या आता है। तो पर्यावरण का संरक्षण और हमारे जो वन्य जीव है उनकी रक्षा की बात करता है दोस्तों, ये इम्पोर्टेंट है। अनुच्छेद उनचास राष्ट्रीय महत्व स्मारकों, स्थानीय और वस्तुओं के संरक्षण, मतलब आर्टिकल 49 के तहत दोस्तों जो हमारे हमारे जो नेशनल मतलब जो कल्चरल जो हमारे मॉन्यूमेंट्स हैं, ठीक है दोस्तों, जो स्मारक हैं उनकी रक्षा की बात करता है, संरक्षण की बात करता है। अनुच्छेद 50 के अंतर्गत दोस्तों कार्यपालिका और न्यायपालिका के पृथक्करण की बात करता है। वहीं बात की जाए दोस्तों मतलब अगर बात की जाए शेड्यूल की तो शेड्यूल आपने देखा ही होगा, सेंट्रल और मतलब मतलब स्टेट का जो पावर है उसका सेपरेशन ऑफ पावर की बात करता है शेड्यूल में। यहाँ पे बात करता है दोस्तों अनुच्छेद 50 में कार्यपालिका और न्यायपालिका का पृथक्करण। अनुच्छेद इक्यावन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इंटरनेशनल पीस की बात करता है और प्रोटेक्शन की बात करता है, सिक्योरिटी की बात करता है। अनुच्छेद इक्यावन के तहत अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की बात करता है दोस्तों, ठीक है। अब देख लेते हैं दोस्तों कुछ नए निर्देशक तत्व जोड़े गए थे जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। अक्सर क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि कौन सा अमेंडमेंट मतलब कौन सा जो अनुच्छेद जो है DPSP में कब जोड़ा गया, कौन सा संशोधन अधिनियम अधिनियम के तहत जोड़ा गया। तो देख लेते हैं न्यू डायरेक्टिव प्रिंसिपल क्या है। 1976 वाला पहले देखते हैं, उन्नीस सौ छिहत्तर के बयालीसवें संशोधन अधिनियम। अब जो दोस्तों बयालीसवां संशोधन अधिनियम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है इसको। बयालीसवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत चार तत्व निर्देशक तत्वों को जोड़े गए थे, मतलब इसमें चार जो है आपके आर्टिकल मतलब चार निर्देशक तत्व जोड़े गए थे, ठीक है। बयालीसवें संशोधन अधिनियम जो उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था, क्या था? अनुच्छेद उनतालीस बच्चों के स्वस्थ विकास के लिए अवसरों के सुरक्षित सुरक्षित करना, इसकी बात करता है। अनुच्छेद उनतालीस से थर्टी नाइन ए समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता जो ऊपर हम लोग देखे दोस्तों, वो जो है बयालीसवें संशोधन के तहत ऐड किया गया था उन्नीस सौ छिहत्तर में, ठीक है। मतलब फ्री लीगल एड की बात करता है थर्टी नाइन ए उनतालीस का। और अनुच्छेद तिरालीस ए, अनुच्छेद तिरालीस का उद्योगों प्रबंधन कम वही participant of worker in management की बात करता है। उद्योगों में प्रबंध में कर्मकारों के भाग लेने की बात जो की गई थी ऊपर, वो जो है वो भी सेम मतलब बयालीसवें संशोधन में उन्नीस सौ छिहत्तर में ऐड किया गया था अनुच्छेद तिरालीस का के तहत। अनुच्छेद अड़तालीस से वही दोस्तों पर्यावरण का संरक्षण अभी हम लोग देखे थे, बहुत इंपॉर्टेंट है ये सब। अमेंडमेंट जो भी हुआ है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये भी सेम बयालीसवें संशोधन में ऐड किया गया था। अब देखते हैं दोस्तों 1978 के चौवालीसवें, इसमें हम लोग दोस्तों हम इस पर हाईलाइट करना भूल गए हैं। ये जो है दोस्तों इसमें हम जो है हाईलाइट करना भूल गए हैं भूल गए हैं। अनुच्छेद मतलब 1978 के ये जो चौवालीसवें संशोधन अधिनियम में एक और निर्देशक तत्व जोड़ा गया था, तो हाईलाइट नहीं कर पाया। अनुच्छेद इस एक और जोड़ा गया था, ठीक है। बस ये मान लीजिए कि 1978 में जो चौवालीसवां संशोधन हुआ था उसमें सिर्फ एक निर्देशक तत्व जोड़ा गया था। क्या था? अनुच्छेद अड़तीस आय प्रतिष्ठा एवं सुविधाओं के अवसर में समा असमानता को समाप्त करने के लिए निर्देश दिए गए थे कि प्रतिष्ठा आय ये सब चीज़ बात की गई थी, ठीक है। आय दो बार लिख दिए दोस्तों, यहाँ मिस्टेक हो गया मतलब लिखने में टाइपिंग करने में, तो इतना आप दोस्तों इसके लिए सॉरी, ठीक है, इतना आप देख लीजिएगा। अनुच्छेद अड़तीस के तहत आय, प्रतिष्ठा और सुविधाओं के अवसरों में असमानता को समाप्त करने की बात की गई थी, ठीक है। अब देखते हैं दो दो हज़ार दो का छियासीवें संशोधन अधिनियम एट्टी सिक्स जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ था 2002 में, उसमें क्या किया गया था, अनुच्छेद 45 जो आर्टिकल 45 में जो जिसकी विषय वस्तु थी उसको बदल दिया गया था। उसमें क्या कहा गया था, प्राथमिक शिक्षा को अनुच्छेद इक्कीस ए के तहत मूल अधिकार बनाया गया। अच्छा, मतलब दोस्तों जो राइट टू लाइफ है इक्कीस, और फिर उसके बाद राइट इक्कीस ए है, ठीक है, right to life personal liberty इक्कीस हो गया, और इक्कीस से क्या हो गया हमारा राइट टू एजुकेशन है, ठीक है। तो इसमें जो है आर्टिकल 45 जो था अनुच्छेद 45 की विषय वस्तु को बदल दिया गया और प्राथमिक शिक्षा को अनुच्छेद इक्कीस सी के तहत मूल अधिकार बना दिया गया था, ठीक है। अब सत्तानवे सत ninety seven amendment, constitutional amendment 2011 का जो हुआ था, उसके अंतर्गत सहकारी समितियों मतलब कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ की बात करता है ये, से संबद्ध एक नया नीति निर्देशक तत्व जोड़ा गया जो अनुच्छेद तिरालीस बी फोर्टी थ्री बी सहकारी समितियों के स्वैच्छिक गठन, स्वायत्त संचालन, लोकतंत्र, लोकतांत्रिक नियंत्रण तथा व्यावसायिक प्रबंधन को बढ़ावा दे। मतलब दोस्तों इसमें कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ की बात की गई थी अनुच्छेद तिरालीस बी के तहत। ये सत्तानवा संशोधन अधिनियम था 2011 का, इसके तहत ये ऐड किया गया था, जिसमें जो भी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हैं वो स्वैच्छिक अपना गठन कर सकते हैं, संचालन कर सकते हैं और लोकतांत्रिक नियंत्रण के तहत अपना प्रबंधन भी कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। दोस्तों हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं कि आपको डेली बेसिस पे अपलोड वीडियोस मिलते रहें। पॉलिटी का लेक्चर कंटिन्यू हम अपलोड कर रहे हैं, ठीक है। इसके पहले दो तीन तीन पार्ट हमारे ख़त्म हो चुके हैं, फंडामेंटल राइट्स, प्रियम्बल, शेड्यूल्स, ठीक है। आज DPSP भी ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया। अब इसमें एक डिफरेंस रह जाएगा दोस्तों, मौलिक अधिकार और राज्य के नीति निर्देशक तत्व में जो अंतर है उसका एक वीडियो बना के हम डाल देंगे, छोटा सा वीडियो होगा, ठीक है, DPSP और फंडामेंटल राइट्स के बीच में डिफरेंस। इसके बाद अगला वीडियो आएगा दोस्तों DPSP के बाद, मतलब जो डिफरेंस के बाद जो आएगा फंडामेंटल राइट्स और DPSP के बीच में जो डिफरेंस है उसका वीडियो छोटा सा आएगा। उसके बाद आएगा फंडामेंटल ड्यूटीज़। तो दोस्तों बने रहिए और आपकी प्रतिक्रिया की ज़रूरत है, प्रतिक्रिया आप दे नहीं रहे हैं, comment आप करिए और सब्सक्राइब करते रहिए दोस्तों और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। तो दोस्तों थैंक यू, धन्यवाद।